हरियाणा प्रदेश में विधानसभा चुनाव का बिगुल बजा हुआ है तो वहीं सभी पार्टियों अपने अपने उम्मीदवारों को मैदान में उतारने की तैयारी कर रही है। कांग्रेस और बीजेपी ने अपनी पहली सूची जारी की तो कांग्रेस की पहली सूची में सोनीपत विधानसभा से कांग्रेस पवार पर फिर भरोसा जताया है, जो कि विधायक थे। अब ईडी ने उनको गिरफ्तार किया था, इस समय सुरेंद्र पंवार जेल में है। उनकी पुत्र वधु है समीक्षा पंवार, जिनके कंधों पर इस चुनाव का भार है। पवार साहब तो जेल में हैं, कांग्रेस पार्टी ने फिर विश्वास जताया है, टिकट दी है। किस तरह की तैयारी है आपकी?
सबसे पहले तो मैं कांग्रेस पार्टी के श्री दीपक बाबरिया जी, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, श्री उदय भान जी और हम सबके लोकप्रिय सांसद श्री दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने अपना आशीर्वाद रूपी टिकट मेरे पिताजी को दी है। और मैं आश्वासन दिलाना चाहती हूँ सोनीपत की जनता की तरफ से और अपने पूरे परिवार की तरफ से, अपने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की तरफ से कि जो आशीर्वाद उन्होंने मेरे पिताजी पर पुनः दिया है, हम उस पर बहुत मेहनत करेंगे और ये सीट निकाल कर मेरे पिताजी को विधानसभा में भेजेंगे।
समीक्षा जी, क्या मुद्दे हैं, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रहे हो? क्योंकि पिछले दस साल से बीजेपी सरकार है और उस बीजेपी की सरकार कह रही है कि हम तीसरी बार फिर प्रदेश में सरकार बनाने जा रहे हैं।
सी देखिए जी, बीजेपी की सरकार से हर वर्ग परेशान है। दस सालों में बीजेपी सरकार ने क्या करा है क्या नहीं, ये मैं नहीं, सोनीपत की जनता बता रही है। और अब फिर से विपक्ष की सरकार से जो प्रत्याशी हैं वो मैदान में उतर गए हैं और वो यही दावा कर रहे हैं कि हमें पाँच साल और चाहिए। मैं आप सोनीपत की जनता पूछती है उनसे कि दस साल में जो विकास नहीं हो पाए वो आने वाली पाँच साल में वो क्या विकास करेंगे। और सोनीपत की जनता ये अपनी वोट की चोट से आने वाली पाँच अक्टूबर को उनको ये जवाब देगी।
क्या सुरेंद्र पंवार जी नामांकन के लिए सोनीपत पहुंचेंगे?
मुझे इसी देखिए, मुझे देश की न्यायपालिका पे पूरा भरोसा है। बहुत जल्दी हमारे पिताजी, हम सबके लोकप्रिय विधायक बहुत जल्दी हमारे बीच में आएंगे फिर से, और जैसे सेवा करते हैं वो ऐसी सेवा करते आएंगे लोगों की।
कहीं ना कहीं अगर बीच में नहीं आ पाते हैं तो उनकी चुनाव के दौरान कमी तो ज़रूर खिलेगी कि वे होते तो आज माहौल और कुछ होता।
देखिए, मेरा तो एक ही मानना है, भगवान के घर देर है बट अंधेर नहीं है। मुझे फिर मैं आपसे फिर यही दोहराना चाहती हूँ कि इस देश की न्यायपालिका पे पूरा भरोसा है, बहुत जल्दी हमारे बीच में पवार जी बहुत जल्दी हमारे बीच में लौट कर फिर से आएंगे।
क्या मानते हो कि ईडी ने उनको गिरफ्तार किया, उसके बाद जेल में है और चुनाव के लिए मैदान में उतार दिया?
जी, मेरे पिताजी को कांग्रेस पार्टी ने पुनः आशीर्वाद दिया है अपना, और मैं आश्वासन दिलाती हूँ कि कांग्रेस पार्टी को भी और सभी कार्यकर्ताओं की हम पूरा मेहनत करेंगे, पूरी जोर लगा देंगे इस चुनाव में। और सभी को पता है हरियाणा में कांग्रेस सरकार की बहुत भारी लहर है और बहुत अच्छी सीटों से हम विजयी बनेंगे। और सोनीपत का जो विकास मेरे पिताजी ने सोचा हुआ था, जो सपना सोनीपत को चमकाने का, वो पूरा करेंगे हम।
आपने क्या प्लान बनाया है सोनीपत विधानसभा का जीत के लिए, किस तरह की तैयारी की है?
देखिए, मैं जहाँ जहाँ जा रही हूँ हमें पूरा प्यार मिल रहा है, सोनीपत जनता का पूरा आशीर्वाद मिल रहा है। मेरे पिताजी बेशक ही पाँच सालों में लोगों की से राजनीति में आए हैं, बट पंद्रह बीस सालों से लोगों के दिलों में बसे हैं, लोगों के जान में बसे हैं। मेरे पिताजी को यहाँ से जो षड्यंत्र रच के सरकार ने अपने पास रखा हुआ है, लोगों के दिलों जान में बसे हैं पवार जी, और वो वहाँ से हटा नहीं पाएगी सरकार, बहुत जल्दी वो हमारे बीच में आएंगे।
देखिए, हमारे साथ एक शख्स वो हैं जो जय और वीरू की जोड़ी माने जाते हैं, सुरेंद्र छिकारा, जो उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं। छिकारा साहब, अब सुरेंद्र पंवार को मैदान में उतार दिया है, कांग्रेस पार्टी ने फिर भरोसा जताया है। अब किस तरह की तैयारी, क्योंकि आपके जो साथी हैं, बड़े भाई का हैं, वो तो अभी जेल में है, ईडी ने उनको गिरफ्तार किया था, किस तरह की प्लानिंग आप लोगों ने की है चुनाव को लेकर?
देखिए, सबसे पहले तो आप मान के चलो कि हम शीर्ष नेतृत्व का, कांग्रेस नेतृत्व का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जिन्होंने दोबारा से भाई सुरेंद्र पंवार पर विश्वास और आस्था जताई है। हम उनका तहे दिल से धन्यवाद और शुक्रिया करते हैं। दूसरी बात, इन्होंने कोई भी षड्यंत्र रच के चाहे पंवार साहब को अंदर कर दिया हो एक षड्यंत्र के तहत, लेकिन आप मान करके चलें सुरेंद्र पंवार सही मायने में एक जनसेवक है, बहुत भले आदमी। ये सोनीपत की ढाई लाख वोटर अच्छे से इस बात को जानते हैं।
क्या मुद्दे हैं, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रहे? बीजेपी कह रही है कि कांग्रेस के राज में खर्ची पर्ची चलती थी, दो दो रुपए किसानों के चेक आते थे।
देखो, ये बात तो वही होती है कि थोथा चना बाजेगा ना। इनके जितने भी आज तक से भर्ती हुई है वो सारी की सारी जो है ना वो आ, पेपर लीक हुए हैं। सारी भर्तियों में आप देख लो, पीछे सारे के सारे बाहर के लगाए गए। अड़सठ एक, एक जगह वैकेंसी थी जिसमें दो केवल हरियाणा के थे और बाकी छियासठ के छियासठ बाहर के लगाए गए थे। ये बात तो वो करें जिन्होंने नौकरी बेचने का काम ना किया हो। सबसे ज़्यादा दस साल में अगर काले चिट्ठे अगर खुले हैं, चाहे नीट की बात कर लें, चाहे हम पेपर लीक की बात कर लें, चाहे वो भर्ती घोटाले की बात कर लें, सब की सब इनकी सारी कारगुजारियाँ जनता के सामने हैं। जनता भी इस बात को समझ चुकी है। इन्होंने तो ये भी कहा था किसानों की आय हम दुगना करेंगे। ये किसान जो है यहाँ इतने दिनों तक जहाँ धरने पर बैठे रहे, सात सौ किसानों ने जो शहादत दी, एक शब्द भी इस देश के प्रधानमंत्री का और मुख्यमंत्री का एक शब्द उनके खिलाफ सांत्वना का उनके प्रति निकला नहीं। तो लोग भली भांति जानते हैं, महंगाई चरम सीमा पर है, बेरोजगारी चरम सीमा पे है, अपराध में नंबर वन है और सही मायने में प्रदेश जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के टाइम में नंबर वन हुआ करता था, आज पिछड़ के वो चौदहवें नंबर पर पहुंच गया। इसे शर्मनाक बात इन बीजेपी वालों के लिए हो नहीं सकती।
क्या पवार साहब जेल से बाहर आएंगे चुनाव के दौरान?
देखो, अगर इस धरती पर कहीं परमात्मा है, कहीं भगवान है, तो मैं निश्चित तौर पर ये दावे के साथ कह सकता हूँ वो बाहर आएंगे, जनता के बीच में आगे और अपना वोट की जो अपील करेंगे और कंपेनिंग करेंगे और यहाँ जो भी प्रत्याशी उसकी जमानत जब्त करके निश्चित तौर पर वो विधानसभा पहुँचेंगे। और एक जो उसका सपना है, एक जो संकल्प है कि किस प्रकार से सोनीपत को चमकाया जाए, सोनीपत में बेरोजगारी को ख़त्म किया जाए, उन सब का वो पूरा करने के लिए विधानसभा पहुँचेंगे और भाई सुरेंद्र पंवार मंत्री बनने का काम करेंगे। ये मैं निश्चित रूप से कह सकता
बीजेपी तो कह रही है कि कांग्रेस के पास उम्मीदवार नहीं है, सूची जारी नहीं कर रहे हैं, एक सूची आई है पहली।
सबसे पहली सूची तो आप यहीं देख लो ना, सोनीपत के अंदर कांग्रेस बीजेपी के पास उम्मीदवार नहीं है। उनके पास जुलाई में अभी पंद्रह दिन पहले जो कैंडिडेट कांग्रेस छोड़ के भागा, कांग्रेस ने उसको मेयर बनाया, कहाँ से कहाँ उठा के अरस फरस से लेके अरस तक पहुँचाने का काम किया, वो शख्स कांग्रेस पार्टी का ही then है। सबसे पहले तो वो भाग गया और उसके बाद सही मायने में बीजेपी ने उधारा कैंडिडेट लेके कांग्रेस से जब वो चुनावी मैदान में उतरे, कैंडिडेट तो उनके पास नहीं है, उम्मीदवार तो उनके पास नहीं है।
बगावत कांग्रेस में भी है और बगावत बीजेपी में भी है।
देखिए, हमारे यहाँ नाराज़गी हो सकती है, बगावत सही मायने में बीजेपी है, जो कितने भी पदाधिकारी, कितने पूर्व एमएलए, कितने मौजूदा एमएलए भारतीय जनता पार्टी के, भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के कांग्रेस में आस्था जता रहे हैं। सब लोगों ने मन बना लिया है कि भाजपा जा रही है और कांग्रेस आ रही है।
बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट ने भी कांग्रेस ज्वाइन की है। विनेश फोगाट को जुलाना से उम्मीदवार बनाकर मैदान में उतारा है, क्या बेनिफिट मिलेगा कांग्रेस को?
उसका बेनिफिट देखो, छत्तीस बरादरी उनके साथ है और जिस प्रकार से पूरे पाँच साल उत्पीड़न रहा और ये जितने भी जंतर मंतर पर हमारे खिलाड़ी, हमारी बहनें और पूरा जो हिंदुस्तान का एक एक खिलाड़ी किसान वो जो वहाँ धरने पर बैठा रहा, उसका बेनिफिट ही नहीं, बहुत एक स्नेह और आशीर्वाद और बहुत अपार वोटों से बहन विनेश फोगाट भी जीत के आएगी और कम से कम हरियाणा के अंदर सत्तर से अस्सी सीटें जीत के कांग्रेस पूर्ण बहुमत से सरकार बनाने जा रही है। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा इस प्रदेश की सत्ता पर आसीन होंगे और सोनीपत से भाई सुरेंद्र पंवार जी मंत्री होंगे। ये लोग सोनीपत की जनता ने और हरियाणा की जनता ने मन बना लिया है। अब बीजेपी के झूठे वायदे और प्रलोभनों में कोई आने वाला है नहीं।
सुरेंद्र जी, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली, उन्होंने कहा कि जो पहली सूची कांग्रेस ने जारी की है उसमें आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को टिकट दिया है। उन्होंने सुरेंद्र पंवार पर भी निशाना साधा, धर्म सिंह छोकर, राव दान सिंह की बात करी।
वो देखिए कुछ भी बोलता रहे, ये राजनीति से प्रेरित होके कोई केस दर्ज है, इसमें अपराधी प्रवृत्ति कहाँ से आ गई, ये बेकार की बात है। रही बात अगर हम प्रदेश अध्यक्ष की बात करें तो उन्होंने तो एक ही टिकट की घोषणा की थी कि लाडवा से मुख्यमंत्री जो है ना नायब सैनी जी लड़ेंगे। इसके अलावा तो उन्होंने कोई बताया नहीं कि टिकट किसकी कहाँ से है। मेरे को समझ नहीं आ रहा इस भारतीय जनता पार्टी में किसकी चल रही है, कौन प्रवक्ता है, कौन प्रदेश अध्यक्ष, समझ से परे है।
वो तो कहते कि हमारी अनुशासनहीनता पार्टी है, अनुशासन में रहती है, अब बगावत के सुर चारों तरफ दिख रहे हैं।
आप ये देखिए ना कि कितने ही अब जो जेजेपी और वो छोड़ के जो गए थे, जो कह रहे थे कि हमारा जो है ना पहले गठबंधन बताया फिर ठगबंधन बताया, उनके उम्मीदवारों को उधारे लेके कहीं कांग्रेस के, कहीं जेजेपी के और कहीं से और दूसरों को लेके उन सबको उम्मीदवार बनाया जा रहा है। चाहे हम श्रुति चौधरी की बात कर लें, चाहे आप बबली की बात कर लें, देवेंद्र बबली की, किसी की भी बात कर लें, ये तो एक बिल्कुल पक्षपातपूर्ण और बेकार की जो बातें हैं वो एक राजनीति की बातें मैं नहीं कह सकता इनको। जिस प्रकार की वो उन्होंने बातें करते हैं, सही मायने में दूसरी पार्टियों से उधारे लिए हुए उम्मीदवार वे मैदान में उतार रहे हैं। हम एक निश्चित तौर पर आज सोनीपत का एक एक वर्कर, एक एक भाई, एक एक जो है ना, जितने भी हमारे पदाधिकारी वे सब सुरेंद्र पंवार बन के आज इलेक्शन में उतर चुके हैं और बिल्कुल कमर कस चुके हैं। और भाई सुरेंद्र पंवार के प्रति बहुत बड़ी सिंपत्ति और बहुत बड़ी लहर है। निश्चित तौर पर यहाँ से भाई सुरेंद्र पंवार एमएलए भी बनेंगे, मंत्री भी बनेंगे। मैं दोबारा फिर कह रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी के दिन लग चुके हैं, भारतीय जनता पार्टी की गई और कांग्रेस आ गई।
देखिए, हमारे साथ कांग्रेस नेता सुरेंद्र छिकारा थे। इनका कहना है कि कहीं हमें भगवान पर आस्था है कि कहीं ना कहीं सुरेंद्र पंवार जेल से बाहर आएंगे और लोगों से अपनी वोट की अपील करेंगे। सोनीपत से पवन राठी, हरियाणा तक।